देश के दक्षिन और पश्चिमी राज्यों में चक्रवाती तूफान तोक्ते भीशन हो गया है भारते मोसम विभाग यानि IMD के मुताबिक पिछले 24 गंटों में दक्षिन भारत में भारी बारिस और आंदी तूफान की वज़े से साथ लोगों की मोत हो गई है शैकडो घर तबा हो गए है महराश्च्र और अन्य पश्चिमी तटिये इलाकों में कहर डारे चक्रवाती तूफान तोक्ते का असर अब उत्तरप्रदेश और राजस्थान में दिखने वाला है आने वाले कुछ घंटों में उत्तर प्रदेश और राजस्तान में बारिस और आंदी तूफान की संभावना है IMD के मताबिक राजस्तान में तूफान तोक्ते का असर तो आज से ही यानि 18 मई से ही दिखने लगेगा वहीं उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में तूफान तोक्ते का असर 19 मई को दिखने की संभावना है दोनों राज्यों को तोक्ते से अलट रहने को कहा गया है 19 मई को उत्रप्रदेश के जयातर इलाकों में भारी बारिस होनी की संभावना व्यक्त की गई है मोसमी भाग ने बताया कि आने वाले 24 गंटे में यूपी और राजस्तान में कई इलाकों में तेज हवाईं और धूल बरी आंदी चलने की संभावना है इसी तूफान की वज़े से पस्टिमी विचोबी अपना असर दिखाएगा दोनों राज्यों में 18 से 20 मई यानि दो दिनों तक बारिस और आंदी पानी की संभावना व्यक्त की गई है कर दो